Hello dear students, good morning all of you. देखिए, आज हम नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं और आज का हमारा जो टॉपिक है वो रहेगा टेंस। कौन सा टॉपिक है? टेंस। और टेंस आपके सिलेबस में चार नंबर का टॉपिक है। कितने नंबर का है? चार नंबर का टॉपिक है आपके ये चार नंबर का है। और आज हम पढ़ेंगे टेंस का पार्ट फर्स्ट। कौन सा पार्ट? पहला पार्ट। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ टेंस, अर्थात टेंस का परिचय। कि सबसे पहले टेंस के परिचय के बारे में जानेंगे हम कि एक्चुअली टेंस शब्द की उत्पत्ति कौन से शब्द से हुई है और कौन से भाषा के शब्द से हुई है। तो देखिए, इंट्रोडक्शन ऑफ टेंस में हम स्टडी करेंगे tense has been derived from the Latin word tempus which means time. अब देखिए, इसका हिंदी वर्जन पढ़ेंगे पहले। टेंस का परिचय। टेंस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के टेम्पस शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है टाइम। क्या होता है? टाइम। तो अगर आपसे कोई पूछे टेंस के बारे में आप क्या जानते हैं, तो आपको बताना है टेंस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के टेम्पस शब्द से, टेम्पस शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है टाइम। तो ये आपने टेंस के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा कि टेंस शब्द की जो उत्पत्ति है वो लैटिन भाषा के टेम्पस शब्द से हुई है। कौन से शब्द से हुई है? टेम्पस शब्द से। और टेम्पस शब्द का अर्थ होता है टाइम। क्या होता है? टाइम। अब हम बात करेंगे काइंड्स ऑफ टेंस, टेंस के प्रकार, टेंस के प्रकार या टेंस के भाग, टेंस के प्रकार, टेंस के प्रकार के बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए, according to modern English there are two tense. आधुनिक अंग्रेजी के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, आधुनिक अंग्रेजी के अनुसार अगर हम बात करें तो टेंस केवल कितने होते हैं? दो होते हैं। फ्यूचर जो होता है वो टाइम है, ना कि टेंस। ठीक है, तो आगे मैंने मेंशन कर रखा है। देखिए, पहला है हमारे पास प्रेजेंट टेंस, वर्तमान काल, अर्थात जिस टाइम को हम फील कर रहे हैं, जिस टाइम में हम जी रहे हैं, जिसको हम कह सकते हैं टुडे, आज। ठीक है, आज जो है जिसको हम फील कर रहे हैं, जो हमारा आज है, वो कौन से टेंस के अंतर्गत आता है? प्रेजेंट टेंस के अंतर्गत। ठीक है, दूसरा जो टेंस होता है पास्ट टेंस, भूतकाल। कौन सा टेंस है? पास्ट टेंस, भूतकाल। यस्टरडे, अर्थात जिस टाइम को हमने जी लिया है, जिस टाइम को हमने फील कर लिया है और वो अब गुजर चुका है, उसको कौन सा टेंस बोलते हैं? पास्ट टेंस, भूतकाल, बीता हुआ टाइम, तो यस्टरडे। ठीक है, इसके बाद हम <clears throat> स्टडी करेंगे। देखिए, not future is time not tense, कि फ्यूचर जो है वो टाइम है ना कि टेंस। लेकिन फिर भी हम इसकी दो ब्रांचेज के बारे में पढ़ेंगे जो हमारे सिलेबस में जिससे क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। अब देखिए, फ्यूचर जो है वो टाइम है, टेंस नहीं है। इसका अध्ययन हम प्रेजेंट टेंस में ही करते हैं कि जो हमारा फ्यूचर टेंस होता है उसको हम किसके अंतर्गत स्टडी करते हैं, प्रेजेंट टेंस के अंतर्गत ही स्टडी करते हैं। There are four sub parts of every tense. प्रत्येक जो टेंस होते हैं, प्रत्येक टेंस के चार चार उपभाग होते हैं। कितने कितने? चार चार। अर्थात जो टेंस होते हैं प्रेजेंट और पास्ट होते हैं, फ्यूचर टाइम होता है, लेकिन फिर भी हम इसकी दो ब्रांचेज की स्टडी करेंगे। और प्रत्येक टेंस के चार चार उपभाग भी होते हैं। अब देखिए कौन कौन से। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रेजेंट टेंस। प्रेजेंट टेंस और प्रेजेंट टेंस का ए जो भाग होता है वो होता है प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस। प्रेजेंट बोले तो वर्तमान, इंडेफिनेट बोले तो अनिश्चित और टेंस बोले तो काल, वर्तमान अनिश्चित काल। बी होता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस जिसमें किसी कार्य का जारी रहना दर्शाया जाता है, जिसको अपूर्ण कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? अपूर्ण। तो वर्तमान अपूर्ण काल लिख सकते हैं यहाँ पे आप। पहला जो टेंस है इसमें हम लिख सकते हैं वर्तमान अनिश्चित काल, वर्तमान अनिश्चित काल। दूसरा होता है हमारा वर्तमान अपूर्ण काल, अर्थात जो अभी पूरा नहीं हुआ, कंटिन्यूअस, नाम से ही पता चल रहा है। नेक्स्ट सी हमारे पास होता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, वर्तमान पूर्ण काल। परफेक्ट जिसमें कार्य पूरा हो जाता है, वर्तमान पूर्ण काल। और लास्ट हमारा होता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, वर्तमान पूर्ण अपूर्ण काल, जिसमें कार्य पूर्ण और अपूर्ण दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, वर्तमान अपूर्ण पूर्ण काल। ठीक है, इस तरह से हमने प्रेजेंट टेंस के चार जो उपभाग थे उनके बारे में पढ़ा। अब हम इसी तरह से बात करेंगे पास्ट टेंस की। तो यहाँ हमें केवल प्रेजेंट के स्थान पे पास्ट को रखना है, बाकी सेम सेंस हो जाएगा। ऐसे कैसे? तो देखिए पास्ट टेंस की बात करें तो पास्ट इंडेफिनेट टेंस, तो पास्ट बोले तो भूत, अनिश्चित काल। कौन सा? भूत अनिश्चित काल। केवल यहाँ पे भूत जोड़ना है, बाकी सब ऐसे कैसे ऊपर वाले की तरह रह जाएंगे आपके। पास्ट इंडेफिनिट टेंस, भूत अनिश्चित काल। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, भूत अपूर्ण काल। पास्ट परफेक्ट टेंस, भूत पूर्ण काल और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो इसमें हो जाएगा आपके पास भूत पूर्ण अपूर्ण काल। और अगर हम बात करें फ्यूचर की, तो देखिए हमें हमारे सिलेबस में जो केवल इसकी दो ब्रांच पढ़नी है, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और एक फ्यूचर परफेक्ट टेंस, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक रहा टेंस, और टेंस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के कौन से शब्द से हुई है? टेम्पस शब्द से हुई है। टेंस मुख्य रूप से कितने होते हैं? दो होते हैं, प्रेजेंट और पास्ट। और फ्यूचर जो है वो टाइम है, ना कि टेंस, लेकिन फिर भी हम इसकी दो ब्रांचेज की स्टडी करेंगे। प्रत्येक टेंस के चार चार उपभाग होते हैं। यह आज हमने टेंस के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा। कल हम इसकी पहली जो ब्रांच है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, इसके बारे में वन बाय वन करके स्टडी करेंगे सभी ब्रांचेज के बारे में। Okay, bye.